आप सभी दर्शकों का हींग एक औषधि पौधा के अनमोल जानकारी पर स्वागत है। दुर्गा पूजा का मौसम है, नवरात्रि का समय है, बहुत ही सकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न हो रही है। आप सभी को दुर्गा पूजा की ढेरों शुभकामनाएं। हींग एक प्रकार की प्राकृतिक जड़ी बूटी है जो हिमालय के पहाड़ों में पाई जाती है। हल्दी, धनिया, मिर्च की तरह हींग भारत की रसोई में मिल ही जाती है। इसकी थोड़ी सी मात्रा खाने का स्वाद बदल देती है। भारत में दुनिया की 40% खपत होने के बाद भी भारत में हींग की खेती का नहीं होना बहुत दु:खदायी है। 21वीं सदी का भारत हींग के लिए आज भी दूसरे देशों पर निर्भर है, जबकि हींग की मांग देश में बहुत है। पालमपुर में पहली बार हींग उगाने का काम हाल ही में शुरू किया है, जो हिमाचल प्रदेश का एक सूखा जिला है। हींग सेवन के लाभ: हानिकारक टॉक्सिन शरीर से बाहर निकल जाते हैं, इम्यूनिटी बढ़ाने में मददगार है। नाभि पर हींग लगाने से पेट को ठंडक मिलती है, पेट दर्द से राहत मिलती है, गैस की समस्याओं का अंत होता है, पीरियड दर्द से राहत मिलती है, ब्लड प्रेशर नियंत्रित होता है, सिर दर्द से दूर होता है। Heeng ki kimat लगभग चालीस हजार रुपये प्रति किलोग्राम है। हींग एक सौंफ प्रजाति का पौधा है और इसकी लंबाई एक से एक दशमलव पाँच मीटर तक होती है। Heeng ki kheti अफगानिस्तान, ईरान, तुर्कमेनिस्तान और बलूचिस्तान में होती है। Heeng ki kheti के लिए 20 से 30 डिग्री सेल्सियस का तापमान उपयुक्त होता है। हींग में विटामिन ए भरपूर होने के साथ साथ सेहत के लिए भी बेहद गुणकारी होता है। जबकि हींग घर में मिलने वाले उन मसालों में से एक है जिन्हें खाने का स्वाद और सुगंध बढ़ाने के लिए उपयोग किया जाता है। संस्कृत में हींग को हिंगू कहा जाता है। हींग दो प्रकार की होती है, एक हींग काबुली सफेद दुधिया सफेद हींग और दूसरी हींग लाल। असली हींग का रंग हल्का भूरा होता है। हींग की असली पहचान करने के लिए आपको उसे घी में डालना चाहिए। घी में हींग डालते ही वह फूलने लगती है और उसका रंग हल्का सा लाल हो जाता है। यदि हींग में ऐसा बदलाव और रंग नजर नहीं आ रहा है तो वह नकली हींग में गोंद, स्टार्च और तेल की मिलावट की जाती है, जो सेहत के लिए हानिकर होती है। जानकारी अच्छी लगे तो कृपया सब्सक्राइब कर दें, लाइक, शेयर और कमेंट करने में भी कोई कंजूसी ना करें, क्योंकि channel subscribe, like, share, comment करने में कोई पैसा नहीं लगता है। धन्यवाद।